हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं how to pick a stock. लंबे समय तक कोई एक stock, कोई Share आपने खरीद लिया किसी कंपनी का और आपको बहुत ज्यादा प्रॉफिट दे रहा है, लंबे समय, समय तक प्रॉफिट दे रहा है, जिसमें लॉस के चांसेस कम है, मार्केट डिप हो रहा हो तो भी आपका stock मजबूती के साथ खड़ा है, उस पर बहुत सारा you know speculation, बहुत सारा उथल पुथल, इसका असर कम पड़ रहा है। कैसे चुने, कैसे दो चार ऐसे stock चुने, किस सेक्टर का stock चुनना चाहिए, लार्ज कैप हो, मिड कैप हो, और, और क्या टेक्निकल पैरामीटर्स हैं जिसको हम अगर ध्यान में रखते हुए stock को पिक करें तो वो stock हमें हमेशा फायदा दे। इस पे कई बार हम रिसर्च करते हैं, रिसर्च करने के बाद जो रिजल्ट आता है उसमें से कुछ stock को हम पिक करते हैं। इतना करने के बाद भी कोई गारंटी नहीं है कि कोई पर्टिकुलर stock आपको हमेशा प्रॉफिट ही दे, क्योंकि इसका नाम ही है Stock मार्केट, जहां पे बहुत सारे रिस्क इन्वॉल्व होते हैं, हर जगह डिस्क्लेमर लिखा होता है, लेकिन फिर भी इसी Stock मार्केट में कई लोग अच्छा खासा प्रॉफिट बना रहे हैं। तो आज इस वीडियो के माध्यम से हम लोग जानने की कोशिश करेंगे कि आप कैसे और कौन सा stock पिक करें जिससे कि प्रोबेबिलिटी, चांसेस आपके कमाई के ज़्यादा हो, लॉन्ग टर्म बेनिफिट्स के ज़्यादा हो। तो मेरा नाम Dhananjai है। इस वीडियो में मैं पूरा सिलेक्शन प्रोसीजर बताऊंगा जो मैं जनरली फॉलो करता हूं और अक्सर फायदे में ही रहता हूं। और इसमें कोई रिकमेंडेशन बिल्कुल भी नहीं है, ये मत सोचना मैं आपको कोई कंपनी रिकमेंड कर रहा हूं, वो अलग प्लेटफॉर्म होता है, उसके लिए अलग ब्रोकरेज फर्म वगैरह होते हैं, वो लोग टेक्निकल और फंडामेंटल एनालाइज करके आपको बताते हैं। तो मैं इसमें बिल्कुल नहीं पढ़ने वाला हूं। जितना भी मैं आपको नाम लूंगा, दिखाऊंगा स्क्रीन रिकॉर्डिंग से, वो सब आप उसके बाद अपनी स्टडी करके फाइनलाइज करेंगे। और अगर अभी तक channel को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करिएगा। मैं पर्टिकुलरली जब Stock सेलेक्ट करता हूं तो कुछ चीज़ों पे बहुत ध्यान देता हूं। हालांकि इसके बहुत सारे वीडियोस बना चुका हूं, मेरा एक वीडियो जनवरी का पड़ा हुआ है जिसमें मेरा कंसिडरेशन होता है फंडामेंटल। मैं पर्सनली अगर जितने भी मेरे पास stock हैं, ज़्यादा नहीं है लेकिन जितने भी हैं, उसमें फंडामेंटल एनालिसिस में मैं देखता हूं कंपनी का मार्केट कैप कितना है, कंपनी का ट्रैक रिकॉर्ड कितना है, कंपनी के ऊपर कितनी डेट है, कंपनी का प्रॉफिट अर्निंग रेशियो क्या है। उसके बाद मैं देखता हूं कंपनी का प्रमोटर कौन है। ये सारे फैक्टर मैं आपको बता रहा हूं। फिर कंपनी किस, आ, किस जोन में काम कर रही है, कंपनी का सेक्टर क्या है, फार्मा है, इंडस्ट्री है, या you know, banking है, या फिर you know और कोई टेक्निकल है या सर्विसेज है, IT है, क्या किस सेक्टर की कंपनी है, ये सारी चीजें मैं अपने आप में ध्यान देता हूं। उसके बाद मैं कुछ टेक्निकल टर्म यूज करता हूं stock को स्क्रीन करने के लिए, जिसके बारे में आज बताऊंगा अभी। और वो टेक्निकल होता है, उसका Alpha क्या है, उसका Beta क्या है। Beta को बेटा भी कह देते हैं, तो कंपनी के, हायर क्लासेस में बेटा ही बोला जाता है, बट Beta हम लोग बचपन से बोलते हैं। तो उसका Alpha क्या है, उसका Beta क्या है, और उस कंपनी के बारे में थोड़ी बहुत और स्क्रीनिंग वाली क्वालिटी। ये जानने के बाद एक stock को आपके पास 4000 से ज़्यादा stock लिस्टेड है, उन 4000 में से आपके पास 10 या 20 कंपनी या 50 कंपनी होम में भी आ जाए, जो आज मैं दिखाऊंगा, उन कंपनीज में से आपको एक कंपनी पिक करनी होगी अपने लिए, 1 2 3 4 जितना भी आप चाहते हो। कई कई लोग मैंने देखा है कि अपने एक पैरामीटर पे कंपनी सेलेक्ट कर लेते हैं, सब में कुछ ना कुछ एक एक Share, दो दो Share सबका खरीद लेते हैं। तो ऐसा भी आप कर सकते हो, it all depends on your own choice कि आप कैसा चूज करना चाहते हो। लेकिन फिलहाल मैं आपको Alpha Beta ये सारे बारे में बताता हूं और प्रॉफिट अर्निंग रेशियो बाकी चीजें मैं बता चुका हूं, उसका मैं यहाँ पे वीडियो में डाल देता हूं। तो, अ, Alpha क्या होता है? Alpha बेसिकली वो पैरामीटर होता है जो बताता है कि मार्केट के ग्रोथ से वो कितना परसेंट बीट कर रहा है उसको। फॉर एग्जाम्पल, ऐसे आप नहीं समझेंगे, फॉर एग्जाम्पल अगर इंडेक्स 5% से ग्रो करता है और किसी कंपनी का Alpha 10 है तो वो कंपनी 15% से ग्रो करेगी। यानी Alpha बताता है कि वो इंडेक्स को कितने परसेंट से बीट कर रहा है। तो कितना बढ़िया हो गया यार, हाई Alpha. अगर आपकी कम-, अगर इंडेक्स जा रहा है 5% तो आपकी कंपनी 15% पे चली गई, मजा आ गया। तब तो सारे के सारे लोग जितने भी हैं सारे Alpha ढूंढ लेंगे, या अब तक ढूंढ लिया होगा। लेकिन इसमें और कई पैरामीटर्स हैं। मान लो किसी का Alpha, पहले Alpha के बारे में बता दूं, 0 है तो इंडेक्स के साथ चलता है। किसी का Alpha अगर माइनस फाइव है तो अगर इंडेक्स 5% ग्रो किया तो वो कंपनी 0% ग्रो करेगी। अगर इंडेक्स माइनस दो परसेंट हुआ तो वो कंपनी माइनस सेवन परसेंट हो जाएगी। अगर इंडेक्स 2% ग्रो किया तो वो कंपनी माइनस पांच और कम यानी माइनस थ्री परसेंट ग्रो करेगी। तो माइनस Alpha तो बिल्कुल रिकमेंडेड नहीं है, क्योंकि माइनस Alpha मतलब वो इंडेक्स को निगेटिव साइड में बीट कर रही है। अब सिर्फ Alpha लेने से काम नहीं चलेगा, क्योंकि ऐसा कहने से कि भाई Alpha देख लिया जाए, Alpha देख लिया जाए, लेकिन जो उसका दूसरा दोस्त है Beta, वो भी बड़ा फैक्ट, वो भी बड़ा मैटर करता है। Beta वॉलेटिलिटी को मेजर करता है, फ्लेक्सिबिलिटी को मेजर करता है। मतलब कि कोई पर्टिकुलर Stock का Beta अगर गिवन है, सपोज करो Beta 2 है, तो वो पर्टिकुलर Stock 2 गुना वॉलेटाइल है। इंडेक्स बढ़ा 5% तो वो कंपनी बढ़ जाएगी 10%। किसी का Beta अगर 5 है तो 5 टाइम्स बढ़ जाएगी। तो 5% अगर इंडेक्स बढ़ा तो आपका वो Stock जिसका Beta 5 है वो 25% बढ़ जाएगा। अब आपको लगेगा यार ऐसे Stock तो बड़े मजेदार हैं, क्यों ना हम हाई Beta वाला Stock पकड़ लें और एकाएक कोई कंपनी 5-10% बढ़ती है उसमें से हम उससे 5 गुना 4 गुना 10 गुना बढ़ा के पैसे निकाल लेंगे। ऐसा नहीं होता, ये उल्टा भी होता है। मतलब Beta दोनों साइड में, साइड में वॉलेटिलिटी दिखाती है। मार्केट गिरा 5%, आपका Stock गिर गया 10% क्योंकि आपका Beta था तो।
तो हाई Beta डेंजरस है, लो Beta काफी हद तक ठीक है। Alpha में क्या देखा जाए, चलो एक ऐसे हम लोग ग्राफ बनाते हैं और इसको एक्स वाई एक्सिस पे समझने की कोशिश करते हैं। तो मैं यहाँ पे स्क्रीन पे आपको दिखा रहा हूँ, एक्स एक्सिस पे दिखा रहा हूँ मैं Alpha को, वाई एक्सिस पे Beta को दिखा रहा हूँ। अब मैंने इसको चार पार्ट में डिवाइड कर लिया। एक हुआ low alpha low beta. Low alpha का मतलब चलता है बहुत ज़्यादा, you know आपका जो पर्टिकुलर stock है इंडेक्स को बीट नहीं कर रहा है। लो Alpha का मतलब यही हुआ कि मान लो आपका Alpha एक है, पॉइंट फाइव है, तो इतना ही टाइम्स बीट कर रहा, पॉइंट फाइव थोड़ा कम ही हुआ कि इतने गुना बीट कर गया। एक हुआ तो जितना अगर इंडेक्स बढ़ रहा है उतना stock बढ़ रहा है। लो Beta का मतलब हुआ फ्लेक्स, उसमें उतार चढ़ाव भी नहीं है। तो ये जनरली उन सारे इन्वेस्टर्स के लिए है जो सुकून भरी जिंदगी चाहते हैं, कोई रिस्क चाहते ही नहीं है। और अगर आप रिस्क नहीं चाहते हो, सुकून भरी <laughs> जिंदगी चाहते हो, तो बैंक में डाल दो, पोस्ट ऑफिस में डाल दो, सेविंग अकाउंट में डाल दो, एफडी करवा दो, तो ये उनके लिए है। एक होता है इसी वाई एक्सिस पे हाई Beta और लो Alpha. हाई Beta और लो Alpha का मतलब क्या हुआ? आप सोचोगे यार इसमें तो Alpha यानी इंडेक्स को बीट कर नहीं रहा है और Beta फ्लेक्सिबिलिटी बहुत ज़्यादा, उतार चढ़ाव बहुत ज़्यादा है, तो ऐसे stock का क्या मतलब? ऐसे stock का कुछ लोगों को मतलब होता है, कुछ लोग ऐसे stock पसंद करते हैं। गेस करिए कौन, वीडियो को <laughs> रोक के कमेंट करिए कौन ऐसे stock पसंद करता है। ट्रेडिंग वाले लोग जो ट्रेड करते हैं, उन्हें तो यार वो हर दिन भर स्क्रीन पे चिपके रहते हैं, उन्हें पता है ये stock ऊपर नीचे जाता है। एक कंपनी है, मैं नाम नहीं बताऊंगा, बहुत बड़ी कंपनी है, बहुत सारी बड़ी, बहुत बड़ी कंपनी है, वो बहुत फ्लक्चुएट करती रहती है, कभी कभी अपर सर्किट, कभी लोअर सर्किट, पीछे तो उसके खिलाफ विवाद भी था, तो वहां पे ट्रेडिंग के लिए बड़ा हेल्प कर जाता है वो ऐसे stock. और भी बहुत सारे stock हैं जहां पे Alpha लो होगा, Beta बहुत हाई होगा। अब आ जाते हैं तीसरे पॉइंट पे। तीसरा पॉइंट होता है जहां Alpha भी ज्यादा, तीसरा क्वाड्रेंट का हिस्सा आप स्क्रीन पे देख रहे होगे, जहां Alpha भी ज्यादा है, जहां Beta भी ज्यादा है। एक बात बताओ, Alpha भी ज्यादा, Beta भी ज्यादा, यानी इंडेक्स को कई गुना बीट कर रहा है, वॉलेटिलिटी भी बहुत है, आप जाना चाहोगे? Alpha तो ठीक है, समझ में आता है, बट Beta का ज्यादा जाना रिस्की होता है। लेकिन ऐसे stock में भी कई लोग ट्रेड कर सकते हैं, करते हैं। एक एक दिन में ऐसे ऐसे stock पाँच पाँच सात सात दस दस परसेंट का ग्रो कर जाते हैं, नीचे आ जाते हैं, उस पर सर्किट्स लगते हैं। ऐसे stock, क्रिप्टो वाले भी ऐसे stock हैं। तो यहाँ भी ट्रेडिंग या बहुत हाई रिस्क एबिलिटी वाले लोग ही इसको पसंद करते हैं। दूसरी बात आ जाते हैं, जो चौथा क्वाड्रेंट हमारा चौथा पॉइंट है, वो सबसे बढ़िया, Alpha हाई Beta लो। ऐसे stock आप देखो जो अगर इंडेक्स बढ़ रहा है पाँच परसेंट तो stock आपका बढ़ जा रहा है दस परसेंट, सात परसेंट, आठ परसेंट।
इंडेक्स बढ़ रहा है, घट रहा है, मान लो दो परसेंट का, तो आपका stock घट के हो गया मान लो एक परसेंट का। ऐसे stock पसंद करो आप। हाई Beta रिकमेंडेड नहीं है। तो चलिए इसको मैं स्क्रीनर से दिखाता हूँ कि स्क्रीनर से क्या आप कैसे कंक्लूड कर सकते हो। मैं स्क्रीन रिकॉर्डर ले लेता हूँ और मैंने एक यूज़ किया है वेबसाइट टिकर टेप डॉट इन। मेरा रिकमेंडेशन नहीं है, ना तो स्पॉन्सरर है वो, टिकर टेप डॉट इन। तो इससे ही बताता हूँ, अच्छी चीज़ें अपने आप रिकमेंड हो जाती है ना। तो यहाँ पे आप देखो लिखा हुआ है स्क्रीन Stock स्क्रीनर। मैंने Stock स्क्रीनर निकाला और अब इतने सारे पैरामीटर मेरे पास आ गए। आप देख सकते हो कंपनी जब मैं आज रिकॉर्ड कर रहा हूँ 4750 रिजल्ट्स हैं STOCKS के। अब मुझे मार्केट कैप सबसे पहला स्क्रीनर मैं पसंद करता हूँ। मैं हमेशा लार्ज कैप चाहता हूँ। अगर आप मिड कैप चाहो, आप स्मॉल कैप चाहो तो एस फिल्टर में डाल सकते हो। तो मिड कैप ले सकते हो, लार्ज कैप, मैंने लार्ज कैप ले लिया तो दिखा रहा six thousand sixty four thousand five seven seven crore से लेके one lakh fifty six thousand fifteen lakh sixty one thousand seven four four crore की टर्नओवर वाली कंपनियां आ गई सौ, यानी निफ्टी के सौ बड़ी कंपनियां। हालांकि आप अपना रेंज नीचे कर सकते हो, लेकिन ये तो बहुत बड़ी बड़ी कंपनियां हैं। इसके बाद मैं प्रॉफिट अर्निंग रेशियो में चाहता हूं कि ठीक ठीक मिल जाए मुझे, इस पे वीडियो बना चुका हूं। प्रॉफिट अर्निंग रेशियो मैं चाहता हूं दस से बीस के बीच में आ जाए। माइनस तो मैं बिल्कुल नहीं चाहता, जीरो से ले लेता हूं थर्टी तक, थर्टी भी ज़्यादा हो गया, ट्वेंटी तक ले लेता हूं। तो प्रॉफिट अर्निंग रेशियो मैंने ले लिया ट्वेंटी, इसमें मेरे पास सिर्फ ट्वेंटी सेवन कंपनीज आ गई हैं। अब ऐड फिल्टर, ऐड फिल्टर में मैं देखो बहुत सारे पैरामीटर्स हैं। टेक्निकल इंडिकेटर में मैं जा रहा हूँ, यहाँ पे देखो मिल गया मेरे को Alpha, मेरे को मिल गया Beta. Alpha पे लिखा हुआ है excess return of the stock relative to its benchmark calculated using 104 week price close point, 104 week का एवरेज के हिसाब से Alpha लिया गया है। अब Alpha का आपको जो फिल्टर दिया गया है उसमें मैं सेलेक्ट करके बताता हूँ कितना Alpha चाहिए। तो मुझे Alpha चाहिए यार, हम्म, पॉइंट फाइव ले लेता हूँ से लेके Alpha ले लेता हूँ दो तक का, पॉजिटिव दो, या चलो पाँच ले लेता हूँ, एक से पाँच ले लेता हूँ, कोई है ही नहीं तो ऐसा करता हूँ दो ले लेता हूँ, दो में भी कोई नहीं, मिड Alpha ले लेता हूँ, मिड Alpha आ जाता है, लो Alpha ले लेता हूँ, लो Alpha तो बहुत कम हो गया, मिड Alpha ले लेता हूँ फोर्टीन से थोड़ा सा और रेंज कम कर लेता हूँ, कंपनी बढ़ा लेता हूँ जी, थ्री से ले लिया और थोड़ा कम करते हैं।
सो जीरो से लेके 63.24 का Alpha ले लिया, जो बहुत 63.24 का मैं तो दंग हूँ यार, ऐसे Alpha भी होते हैं, होता होगा, देखते हैं। उसके बाद मैं आ जाता हूँ, एक और फिल्टर लेता हूँ Beta, जो वॉलेटिलिटी को मेजर करता है। देखो Beta भी यहाँ पे है। जब मैं Beta टिक कर रहा हूँ तो इस पे आ रहा है beta is a measure of company's stock price volatility relative to the market. Market के रिलेटिव में कितना वो वॉलेटाइल है। तो मार्केट के रिलेटिव में जो वॉलेटाइल है वो हम लोग देखेंगे यहाँ पे। Beta आप लो Beta सेलेक्ट कर रहा हूँ मैं, जो माइनस में जा रहा है तो माइनस तो मुझे चाहिए नहीं, मैं 0.5 ले लेता हूँ। अगर 0.5 से लेके और मैं जा रहा हूँ दो Beta, देखते हैं कितने stock बचते हैं, कोई नहीं बचा। तो लो Beta में आ गया मैं, 14 तक आ रहा है, जीरो से यस सिक्स कंपनीज आई जो जीरो से 14.27 लो Beta की आ गई मेरे सेलेक्टर्स में। अब इसमें है कौन कौन यार, जरा आप देख लो कितनी कंपनियां निकल के आ गई। मेरे पास सिर्फ और सिर्फ सिक्स कंपनीज आ गई। इसमें बैंकिंग सेक्टर की ज़्यादा दिख रही है, ICICI, State Bank, Indus IndusInd Bank, NIDBI Bank, Indian Oil Corporation है एंड हिंदुस्तान जिंक है। ये सारी कंपनीज मैं जानता हूँ, जहाँ का प्रॉफिट रेशियो भी दिया हुआ है, जहाँ का Alpha भी दिया हुआ है, जहाँ का Beta, तो Beta इधर दिया होगा, नहीं Beta नहीं दिया हुआ है क्या? Beta मैंने एप्लीकेबल नहीं किया क्या? रुक जाओ, Beta मैंने लगता है एप्लीकेबल नहीं किया। चलो एक बढ़ा दिया हमने, ऐड फिल्टर में मैं Beta को एप्लीकेबल नहीं किया लगता है। डन। तो Beta अपने आप मैंने यहाँ पे सेलेक्ट करके दिखा दिया, आप देख सकते हो। आईसीआईसीआई का 1.33 है, स्टेट बैंक का 1.42 है एंड सात stock आ गए मेरे पास, सेवन stock आ गए। इसको मैं क्या करूंगा, इस, आ, इसको मैं एक्सपोर्ट कर लूंगा और एक्सपोर्ट करके मैं इसको यहाँ से अपने पास रख सकता हूँ और इसमें अपनी Investment जर्नी की स्टार्ट कर सकता हूँ। So these were the you know process जिससे आप अपने आप को सीख दे सकते हैं और मुझे लगता है कि ये लॉन्ग टर्म Investment के लिए आपको फ़ायदा दे सकता है। इस तरह से स्क्रीनर और भी बहुत सारे पैरामीटर्स हैं, देखो आप ऐड फिल्टर में मैं दिखाऊं आपको, बड़े सारे टेक्निकल इंडिकेटर्स हैं, बड़े सारे प्राइस वॉल्यूम हैं कि वॉल्यूम क्या है, percentage away from 52 week high, 1 year return, 5 year cumulative average gross return, daily volume, face volume, close price, ये सारी चीज़ें, 1 day return, 1 week return, valuation, financial ratio, profitability, financial ratio कौन कौन से हैं आप देख सकते हो, interest coverage ratio, quick ratio, asset turnover ratio, cash conversion ratio, बहुत सारे रेशियोज हैं। यहाँ से आपको आइडिया लग सकता है। सो आई होप यहाँ से आपको काफ़ी समझ में आ गया होगा। अब आप एक राइट डिसीजन ले सकते हैं Investment के लिए। Thank you very much, bye bye, take care.